समस्क्राइब दोस्तों मैं डॉक्टर दीपीका जैसवाल आपका स्वागत करते हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे होमियोपेथी के बहुत इफेक्टिव वेड बढ़ाने वाले एक माल्त के बारे में तो दोस्तों आप बहुत जादा दूबले पतले हैं आप कोई भी ड्रेस पहन लिया आपकी बॉड़ी पर प्रॉपर लूप नहीं आता यदि आप गर्ल है और अपनी बॉड़ी को प्रॉपर शेप देना चाहते हैं और आप बॉड़ी बिल्डिंग कर रहे हैं जीम में वर्काउट कर रहे हैं दोस्तों आप हाउस भाइब है या वर्किंग मुमन ह थोड़ा सा काम करने के बाद आप आपके बॉड़ी में थकान सुस्तपन महसूस करते हैं नीद ना ना भूक न लगना और चिरचिड़ापन महसूस करते हैं तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुती इन्फरमेटिव इस लाज तक ज़रूर देखे हैं दोस्तों आज हम बात करेंगे एसबील के अलफा मालते के बारे में दोस्तों आप जानते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन सी मैडिसिन मिली हुई है तो इसमें मिला है अलफा-अलफा दोस्तों अलफा-अलफा मेडिसिन जो है वो हमारे बेट को बढ़ाने में बहुती इफेक्टिव मेडिसिन है इसके साथ यह हमारे रोग प्रती रोधक शमता को बढ़ाती है और हमारी इम्मिनुटी को बूस्ट करती है दोस्तो नेक्स्ट जो मेडिसिन मिली है वो है एविनस सताइवा एविनस सताइवा जो मेडिसिन है वो यदि आपको नीन ना आती हो बार-बार आपकी नीन रात में खुरती हो तो दोस्तो इसके लिए एविनस सताइवा बेस्ट मेडिसिन है दोस्तो next जो मेडि सिन्सुन mooली है वह जिन्सैंग दोस्तो यदि आप थोड़ा सा काम करने के बाद बहुत जल्डी ठक जाते हैं आपके सरीन में ठकान मैसूस होती है कुछ काम करने का मन नहीं होता है तो इसके लिए जिंसेंग बेस्ट मेडिसिन है जो मेडिसिन मिली है वो है हाइडरेस्टिस दोस्तो हाइडरेस्टिस हमारे डाइजिस्टिव सिस्टम को एक्टिवेट रखती है दोस्तो नेक्स्ट जो मेडिसिन मिली है वो है सिंकोनो ओफिसिनेलिस इसे हम चायना के नाम से जानते हैं दोस्तो चायना जो है वो हमारे हिमोग्लोबिन को बढ़ाती है और सरीर में weakness को दूर करती है दोस्तो नेक्स्ट मेडिसिन जो डली हुई है वो है काली आर्स काली आर्स भी हमारे digestive system को ठीक रखने में उसको एक्टिवेट रखने में बहुती effective medicine है दोस्तो नेक्स्ट जो मेडिसिन मिली है वो है केलकेरिया कार्ब केलकेरिया कार्ब एक नेचरल केलशियम है यह हमारी बॉडी को प्रॉपर शेप देने के लिए बॉडी बिल्दिंग करने के लिए केलशियम सप्लिमेंट का होना बहुती जरूरी है और केलकेरिया कारव एक नेच्रल सप्लिमेंट है और केरिया कार्वेक नेचरल केलशियम है दोस्तो नेक्स्ट जो मेडिसिन मिली है वो है फेरम पॉस दोस्तो फेरम पॉस हमारे शरील में हीमोगलोबीन को बढ़ाती है और वीकनेस को दूर करती है दोस्तो इसके साथ साथ इसमें जर्मिनेटेड बारले भी मिला हुआ है जर्मिनेटेड बारले जो है वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करने के लिए जैसे अलसरेटिव कोलाइटीस, कॉनस्टिबेशन जैसे समस्याओं से बचाता है इसके साथ-साथ ये हार्ट के लिए भी बहुती इफेक्टिव है और कॉलिस्टरॉल को कम करने में मदद करता है दोस्तो अब जानते हैं इस के डोजिस के बारे में कि आपको अलफा माल्ट केसे लेना है तो दोस्तो आपको एक ग्लास कुनकुने दूद में एक चमच अलफा माल्ट डालकर सुबह लेना है दोस्तो अगर आप चाहे तो साम को भी अलफा माल्ट ले सकते हैं दोस्तो इस माल्ट के कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है ये पूरी तरीके से सेफ है दोस्तों वीडियो पसंद आये तो से लाइक और शेयर जरूर करें और हमें बिद्धी से रिलेंटेट वीडियो देखने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब दो